इस वर्ल्ड कप में आपने बहुत सुना होगा कि कोई कह रहा है रोहित शर्मा बहुत तेज खेल रहे हैं, इस वजह से टीम India जीत रही है। तो किसी के मुंह से आपने सुना होगा कि virat kohli मिडिल ऑर्डर में वो धार दे देते हैं, virat kohli वो बड़ी पारी खेल रहे हैं, इस वजह से टीम India जीत रही है। तो कुछ cricket फैंस का ऐसा भी मानना है कि शायद इंडियन बॉलिंग इस वर्ल्ड कप में आपको एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी करती हुई दिखाई दे रही है। शायद भारत जो 10 में 10 मुकाबले जो जीत कर फाइनल में पहुंचा है, शायद इसके पीछे ये भारतीय बॉलिंग की बॉलिंग को क्रेडिट देना ज़्यादा उचित रहेगा। बहरहाल इन सब बैटल के बीच जिस तरीके से क्रिकबज पे अपनी बात बात के दौरान ashish nehra ने जो कुछ कहा है, आपको वो सुनना चाहिए और इन फैंस को वो देखना चाहिए कि ashish nehra क्रिकबज पे अपनी बातचीत के दौरान क्या कुछ कहते हैं। तो एक बार आप ashish nehra का बयान को देखिए, ashish nehra क्या कह रहे हैं। रोहित शर्मा इतने निडर और आक्रामक तरीके से क्यों खेलते हैं? क्योंकि उन्हें पता है कि उनके पीछे virat kohli है। virat kohli अपना समय लेते हैं और टाइम के साथ खेलते हैं। क्योंकि रोहित शर्मा इस तरह से तेज खेल रहे हैं, इसलिए दोनों एक सिक्के के दो पहलू हैं, वे टीम के लिए एक साथ खेलते हैं। तो सीधे साफ शब्दों में ashish nehra ने यहाँ समझा दिया उन लोगों को जो रोहित वर्सेज विराट कर रहे हैं, जो रोहित को बता रहे हैं रोहित तेज खेल रहे हैं, इस वजह से टीम जीत रही है, विराट स्लो क्यों खेल रहे हैं, विराट की स्ट्राइक रेट पे जो लोग सवाल उठा रहे थे, ashish nehra ने उन्हें सीधा सीधा जवाब दिया है। रोहित तेज क्यों खेल रहे हैं, ashish nehra ने सीधा बताया क्योंकि उन्हें पता है अगर वो जल्दी आउट भी हो जाते तो वहां virat kohli है, और अगर रोहित तेज शुरुआत के बाद आउट होते हैं तो वहां पे virat kohli अपना समय ले सकते हैं और अपना नेचुरल गेम खेल गेम खेल सकते हैं। यह जो बातचीत था ashish nehra जो लास्ट मैच सेमीफाइनल जो भारत का हुआ था न्यूजीलैंड के खिलाफ, उसके बाद उस मैच के बाद ashish nehra ने यह बयान दिया है। दरअसल उस मैच में virat kohli आपको 113 गेंदों पे 117 रन करके आउट हुए और अपना 50वां ओडीआई शतक लगाए, जिसके बाद हर तरफ चर्चा हो रही थी क्या विराट की स्ट्राइक रेट की। अब विराट की स्ट्राइक रेट की चर्चा हो रही थी, अब तो इस स्ट्राइक रेट पे जब ashish nehra से सवाल पूछा गया तो ashish nehra ने कहा देखिए विराट ऐसे ऐसे बल्लेबाज है, इतने बड़े इतने महान बल्लेबाज है कि वो उन्हें उनको स्ट्राइक रेट से मतलब ही नहीं, वो स्कोर बोर्ड के हिसाब से खेलते हैं, टीम को क्या रिक्वायरमेंट है, टीम को उस वक्त ज़रूरत क्या है, रिक्वायर्ड रन रेट क्या है, विराट इस हिसाब से बैटिंग करते हैं, ना कि आ, ना कि वो स्ट्राइक रेट पे उतना ध्यान देते हैं, क्योंकि जब जैसी ज़रूरत होती है विराट अपना स्ट्राइक रेट उस हिसाब से कर लेते हैं। बहरहाल ashish nehra ने वही कहा है कि रोहित शर्मा और विराट दोनों एक ही सिक्के के दो पहलू है, दोनों का कोशिश यही होता है कि टीम India या मैच जीते, क्योंकि रोहित तेज शुरुआत देकर जाएंगे तो विराट बड़ा खेलेंगे। और ashish nehra ने यह भी कहा कि जब गेंदबाज आते हैं जब बॉलिंग करने तो शुरुआत में उन्हें पता है कि विराट का विकेट नहीं मिलने वाला है, तो वो या तो वो बचने के लिए जाते हैं या वो चाहते हैं कि विराट डिफेंसिव खेले, वो जितना हो सके डॉट बॉल विराट को करे। तो यह सब तो ashish nehra ने कहा, लेकिन इन सबसे इतर social media पे क्या चल रहा है, कुछ ही घंटों का वक्त रह गया है World Cup Final होने में और इन सब के बीच देखिए आप social media पे क्या चल रहा है। एक तरफ रोहित, रोहित का, रोहित शर्मा के जो फैन क्लब है रोहित एफसी की तरफ से क्या ट्रेंड चलाया जाता है, captain leading from the front, तो दूसरी तरफ आप विराट एफसी की तरफ से social media पे एक fan war हो रहा है, आप देख, देख रहे होंगे, लीडर kohli कैरिंग India. ये सब क्यों भाई? कुछ ही घंटा रह गया World Cup Final होने में और दोनों का मकसद है कि टीम India को वर्ल्ड कप दिलाया जाए, टीम India वर्ल्ड कप जीते, और दोनों अपने अपने तरीके से, दोनों का जो, जो मजबूती है, दोनों का जो स्ट्रॉन्ग पॉइंट है, उस तरीके से दोनों अपना योगदान टीम के लिए दे रहे हैं। एक तेज शुरुआत कर रहा है तो एक टीम को कहीं ना कहीं बड़ी पारी टीम के लिए खेल रहा है, मिडिल ऑर्डर से लेकर यूं कहे कि फिनिशिंग तक टीम को जीत दिलाने में अहम भूमिका निभा रहा है। तो दोनों का रोल वही है, दोनों का रोल उतना ही है। वही कुछ ashish nehra ने भी इस वीडियो में कहा था जो क्रिकबज पे बातचीत के दौरान हुआ था। फिर इस तरीके से social media पे इतना fan war क्यों? तो इन चीज़ों से शायद इस वक्त आपको बचने की ज़रूरत है, देश को इन चीज़ों से बचना चाहिए और सबका फोकस यही होना चाहिए कि बस टीम India के लिए दुआ करें, टीम India के लिए प्रार्थना करें कि टीम India अपना तीसरा वर्ल्ड कप उन्नीस नवंबर को जब रात को साढ़े दस बजे फाइनल मैच के नतीजे आएंगे तो भारत वो वर्ल्ड कप ट्रॉफी उठा रहा होगा। वो वर्ल्ड कप ट्रॉफी रोहित शर्मा के हाथों में होगी, वो world cup trophy virat kohli के हाथों में होगी, टीम India के जो यंग चेहरे हैं उनके हाथों में होगी, टीम India के गेंदबाजों के हाथों में होगी। तो कहीं ना कहीं इसमें पूरी टीम India का समर्थन, भरपूर टीम India का, पूरी टीम India की इसमें कहीं ना कहीं मेहनत और लगन लगी हुई है। हर कोई अपना योगदान दे रहा है अपने तरीके से, चाहे गेंदबाज हो या बल्लेबाज हो, ओपनर हो या फिर मिडिल ऑर्डर के बैट्समैन हो, हर कोई चाहता है कि इस यज्ञ में आहुति दी जाए और कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ अपना योगदान दिया जाए। इन सबसे इतर बहरहाल आपको क्या लगता है, आपका क्या कहना है इस fan war के बीच, क्या वर्ल्ड कप के बीच इस तरीके से fan war सही है, टीम India के लिए सही होगा? और ashish nehra ने जो कमेंट किया है कि virat kohli इसलिए निडर खेलते हैं, रोहित शर्मा इसलिए निडर खेलते हैं क्योंकि उन्हें पता है उनके पीछे virat kohli है। आप ashish nehra के इस बयान को कैसे देखते हैं? आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दें। बहरहाल इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।